कि विचार चल रहा था कि भई लक्षण तत ब्रह्म के वाक के शेश और जोड़ लेना चाहिए लक्षण सुत्र में एक जो जल्वस्तिति और भंगा एतादर्श जगतगा जिस से होता है जिस सर्वग्य से सर्वशक्तिमान से होता है वह ब्रह्म है जिसकारण भूता सर्वग्य सर्वशक्तिमाने जिस से होता है उसका ब्रहम है निरुटकार ने अपने प्रतम अध्याय प्रतम पार की तीसरे ही में कहा दिया जायत्य अस्तिप्रणमदे वर्दत्य पक्षियत विरश्यती छै प्रकार करूने लिया है और आपने तीने ही विकार को गिना है जन्मसिती और भंक ऐसे क्यों निवनता आ गई का ते निवनता नहीं है क्योंकि अन्येश्व में भाव विकार आना भाव पदार्तों में होने वे इन तीन में अंतरव हो जाएंगा आते वे जनमसी ते नाशा नाम यह ग्राण हम इसी कान से सुत्रकलती नहीं को ग्राण किया एक बात दूसरा और भी आपती है यदि हम उनके हिसाब से च्छे लेते हैं तो जगत के उत्तरकान में जो पदार्त हुए है उत्तरकानी न पदार्तों में घट जाएगा वो लेकिन प्रतम जो उत्तरकान वाहिरन कर वो उससे पूरुकाल जो है कारणर रुसरुप में इगटे गाने बतारे देखिए यास का परिपटितानां तो जायते अस्तित्यादी नंग ग्राणे ते शाम जगत स्थितिकाले संभावि मानत वाम वो तो जगत का स्थितिकाल में सम्भार्ण नाश ग्राण नहीं हो सकेगा कि जगत अंतर वर्ति पदार्त उंगले रोका रहे हैं जायत अस्ति इसे जगत की ब्रदी वागू नहीं होगा जगत में विद्धेमार कारियों में वागू हो रहा है तो जगत की विश्य में वागू नहीं हो सकता मूल अभी निमित उपारण कारण तो मूल तरसी जो पैदा हो रहा है उस तृष्टी सो नहीं कह रहे हैं और इसे बनीगा भी नहीं ति इनका जो कतने जो वो दूसरा है जो देख रहा है माता पिता उसे पैदा हुआ उसको ने करके या घट को पैदा किया वहाँ निमित कारण अलग होता है उपारन कारण अलग गए अलग अलग जब होते हैं वहाँ वेवस्ता है जह अभी निमित तो आपारन कारण वेवस्ता घटती नहीं है इसर relay काते हैं बूल कारणा दूत्र नाशाहा जाए जगतो नगरिये तासियो इते नाशंके ये शंके तो ऐसी आशंक हो जाती। यदि हम यास्कमनिक एसाब से चलते तो ये शंक हो जाता फिर तो बहुत जगत के उत्पशिति और लेको अपने ग्रहन किया ही नहीं। बहुतिक वस्त्रों का इकेवन जगत में जगत पनोनी के बाद में जो हो रहा है घटनाएं। उन भावप्लदार्तों के विकारों का अप ग्रहन कर लोगे तो जगत का वी जो कारण होता है उस कारण से जो पैदा होता है जगत का उत्मसी तिल्ले को ग्रहन नहीं कर पाओगे ऐसा आशंका हो सकता था अनमाशंकी इती ऐसी आशंका किसी को न हो वे इस भावने आज़े सुत्रकार ने तीन को ही ले लिया जगत का मूल चीज है उसको ले लिया जगत अंतरवर्ती कारियों में बले शट भेदम या विकारों को गरण कर ली जिएगा नहीं जगत में इतीन है कि जगत ऐसा नहीं है ना कि भाई आप जो देख रहे हैं वह अस्ती हो गया अस्ती वर्दत है जगत बढ़ेगा क्या इस जगत में बरने लग जाए मुश्किल हो जाएगा पादवाश्य भूत आनी बिगड जाएगा एक पाद में तो पैदा ही हो था अब बढ़ेगा तो दो पाद में चला जाएगा ना इस शुरती गड़ा जाएगा पाद बूत आनी तरपास्य पैसे अम मुरूती नदी इसे प्रणाम भी नहीं मिलेगा अपक्षियती भी नहीं मिलेगा जायती अस्ति और विनश्यती बागी इतिन गयद इसी इतनाम के जन्म शिति और भंग जगत में ती नहीं हो सकता है वर्द्धी विप्रणाम अपक्षय एतिनों नहीं हो सकता है कि इश्वरिय जगत का जो है ऐसे निर्मान की है न यह बढ़ता है न घड़ता है इस अजमान कायर पर टूसरी सब्सक्राइक भिए एस कि में शुब्र। इश्वरिय ब्रह्मान में कभी भी न्यूनाधिकता नहीं हो सकता है संतुलित ही चलेगा आज नकली आपने नगों को लाखों में बना लिया असली नगगायब हो गए असली रत्नगायब है अधान गो जगपर तो असली आदमें की जुरुत क्या रह गया है रोबर्ट बना रहे इतने सारे हैं है एक आट बना दिया है कि जो कि अधालर नाचने का क्लप क्लप डैंस में जिसको कोई लड़की पसंद नहीं दो रोबर्ट को लेकि नाचो बोला रोपट लड़कियां बना दी नाचने के लिए उन आचती है रोपट लड़कियां अब बताओ तो असले लड़की की जरूत क्या रहे हैं इस उत्पत्ति क्या जरुत रोपट तो जगर भधारन नहीं कर सकते ना इस तरह से जब जितने आप अनिए चीजों लेते तो मुख्यी चीजें संतुरित है लेकिन चीज तो वह है लेकिन संतुरित आपकर सारी चिजी भी दिमान होते हैं अते वह यहा पर काते हैं विपरिणाम अपक्षय यह व्रदी आहिज जगत का होता है हती शड़्पिकारों को हम इस एक धार कर लेते झेमिदि के जन्म यो जगते बाइप सुत्र बना देते फिर यह सिद्ध होता जगत के कारण ही सिद्ध नहीं होता सिद्ध किसका होता इन बहुत ही वस्तों के कारण कॉर्ण सिद्ध होते कुडालादी सिद्ध होते अ उसके लिए सुत्रभान किया जुरूत है उसके लिए सुत्रभान किया जुरूत है उसके यदि आप यासमनी का शट्वकार को ले लेते, फिर जगत का जो अपने ग्रहण किया ही नहीं, ये आशन का ना हो, इसलिए तन मा शंकीती योद्पत्तिर ब्रह्मन, तत्रिवसिति प्रडेश्च, तयव ग्रियन्त है, जगत आंतरवरती कारी है है, ये जगत थोड़ी है, बढ़ा गड़ दिया, कहां से लाया मखान को, जगत के बहार से लाया हो, इंट लाए हो, ये इखी तो थब, येखी पत्थर लगे, ये खी लोगे, फिर दुसरा आकर हो गया, बढ़ा का घटा का- इसे तो गट का तुस्टान दिया, अरे मिटी घड़ा हो गया तो क्या नह में आकार सन्नी विशेश मात्र तो बदला कि जगत बदल गया जगत का मतलब क्या पांच होती कोनी चाहिए उसे अतरत कुछ हो तो बता हो क्या पढ़ रहा है गट रहा है एक सर्व से दूसर बदल गया इसे तमर का जण संग्या पढ़ रही है बोलते कहां पढ़ रही है मचली मिल नहीं रहा है मगरमच गट गए शेर सिंग गट गए हिरन गट गए उनकी संग्या गट रही है सब यहां मनुश हो गए दिवस्ता तो चली रहा है आप केड़े मकोड़ को मार दे तो महात्मा बनेगा महात्मा के हाथ से किसके कल्याण हो गया है तो उसका दुधार हो गया तो मनुश बनेगा, वेदान पड़ेगा हो इसलिए मनुशों के संग्या बढ़ती जा रही क्या करे कारण में नहीं हो सकता नहीं जो कारण में आ गया फिर तो कारणी नहीं है, क्या बात कर रहे हो, इतने न्याय वगर आप पढ़ करके बात बोल रहे हो, नहीं नहीं, कारी का धरम कभी कारणी में नहीं, कारण का धरम कारणी में कहा गया है, कहीं भी ऐसा नहीं बोला, कोई भी दर्शन कारणी मानते दुनिया में, कि कारी का धर के साथ जोड़ दोगे प्रमनित्य हो जाएगा पचांसों बार बोल चुकिए मिठी का इद्रिश से गट कम काते कारण साननी है गट का इद्रिश से मिठी गट साननी नहीं है कारण का इद्रिश से मिठी करन आयेगा यहाँ पर यह तो वेदान पर ब्रहांति होता है इसे लोग तुझे गट सत्य बोल दिया फिर तो आपके सबसे ठीक है वह तो बर्म सत्यम जेगा सत्यम जीवाई मिठ्याई फिर तो लियाने कि इसरे कारी का धर्म को कभी कारण में दाला ढूक अबिन्यन देद्रियो से इसलिए करेन करें जी है इसलिए अभिन कहा जता है इसका अभिन कहा जता है कारी का जो जो धर्म सब कारण में आ गया ऐसा कभी नहीं कहीं भी वात नहीं आती कारी का धर्म को कारण में कभी नहीं कोई भी दर्शन कारण नहीं मानते कारी कारण भाव ही खतम हो गया कारण से जब कारी पैदा होता है कारी का अपने एक विलक्षण दर्म होता है और कारण का सभी धर्म असके अंदर होता है कि यह माना आगे तो जगत का अभिन निमित्तोवन का ने ब्रह्म बोलते हैं समझाने के लिए तो रवास्ते कटम गो concepts the इसलिए घटकारी है मिट्टी कारन है इसलिए व्याभारिक दिष्टी कोन से क्रियान विएक लेख करके आपने अपने अपने सब भेद कर दिया वास्ते में गया है अभी मिटी गट बना का अभी मिटी के लोग कोई गटो तो पता ही निए बस आकार विषेश बदल गया उस आकार विचेश को आपने कारिय नाम देनी और उसे क्रिया विशेश के साथ संपादन हो रहा है और जो कारन सुरुप में जब था उस रुप में कि अधिक भी कि लिएवर ज्रष्टिया है पारमाद्र के दिश्टिया मित्या का इत्यवसत्यय वुए सिर्दिर भूत ना है कि कभी भी भूसे कारण का दर्म को मिल्हें जेसे लाते कारी काझ ओकान मी पॉरीद आगतर है कर दो आधि नेहि 허팝 179 को स्वेस्जणfeed ने परतिपादन का पोलुट रहा है वाकार सब पुल्टा पल्टा करुए अब लिक्के दिया एक बात को छोड़ गए तरह सारा पुस्तव में सब गलती करते हैं शिवान जी पड़े भी उसको लिक्के दिया जो कन्यड में सब अब क्या करें ऐसे लोग है ना उल्टा सोचने वाले कहां अननित्या करांग करने चाहिं किस दर्ष्टी से जानारी और दृष्टी भी कूँ है आपको प्रहुं को समझाने के लिए लक्ष यह हमें नहीं कि जगत प्रहु है करना और ने तो कतन के पीछे लक्षी के यह वो ध्यान दीजिए समस्त शुर्द्यों का लग्षिया बारमारे बोल रहे हैं वाशिकारियां सुरू में ही समस्त जो है वेधान्द को लक्षिए एकी तत्व को बोत कराना है ब्रह्म तत्व और अनि जितने भी बाते कह रहें एं असले सिद्धांत है ब्रह्म सत्यम जगनमित्या बात्त जगत पैदा है नहीं हुग इसे जितने भी बाते कही जाती है उस तत्तु के और आपको ले जाने के लिए धिरे-धिरे-धिरे कताना के आंति को कारण मुख्य कारण कोड़ इसले यहां पर क्या बोले मूल कारणा बास ब्रह्म से जोत्त्ति कही गई है जीन चीजयों होंगा तध्रईय उसी ब्रह्म में उनकी सिथी भी खें उसी ब्रह्मनं का प्रडे भी थे यह उग stuffs जाता है इसे उनी को गरना कहारा है अन्य को निए गरण करना है, कि अन्य को गरण करना में विविदोश आ जाएगा, वो वहाँ पर है नी, ने ये थोक्त विशेशन से जगतो, ये थोक्त विशेशन में इश्वरम मुक्तवा, अन्यता, प्रदानाद, अचेतनाद, अनुब्यो, अभावात, संसारिनवा, पत्या संभावाई तो मिशक्यां, ये थोक्त विशेशन वाल इश्वर, ग्या पर करें स्पस्ट, सर्वज्ज्य सर्वशक्ति मान जो इश्वर सी, जगत पता हो सकता है, शुद्ध भ्रन निर्गुणराकार से निग होता, यहाँ शब्दाली पर पूरा ध्यान देना चाह सब्सक्राइब और किसे नहीं होता जैसे सांक्यों का कहना है प्रदाना दच्चेतना अच्चेतन प्रदान से जगत उत्पति का कथा नहीं हो सकते अनुप भ्या वैशेशिक और नयाई को मिमान सकते परमाणों से होता है उससे भी नहीं अभावात वह नाशिक लोग आपके बहुत धे बहुत दोग क्याना है अभाव से असथ सुथपन होएं और हटि पावराणी का दिलोग करते हैं संसारी नहीं हरिंद कर पिसे जगत पेदा नहीं हरें रिखर्ण कर खुद पढ़ा रहा है उसे काहाँ सारे पैदा हो जाएंगे ओ जिससे पैदा हूआ है उसी में मंने सरजग पड़ा कुलाल गट को पैदा करता तो कहा पीदा हो रहा है हमारे द्ष्ठ कौन चाहई बोलते हो लेकिन वास्त में गट पुहते हो प्रमी पीदा हो रहा है अब ही जो पैदा होते हैं वह भी आ मेहांन दूजा जो इता से प्सक्राइफ कर गए सब्सक्राइब कर लिया जो शब्सक्राइब है सीन के विष्टि हएं यह वे इते लिए घुषिंपल सब्सक्रीत अब गूण हो जह सब्सक्राइब उसी में लाई भी हो रहे हैं। लेने एक व्यावारिष्ट कोण से कद यह मिट्टी से घट पजा और घट मिट्टी में लाई हो रहे हैं। इन चीजों के द्वरा संभावित करना संभाव नहीं है। अपने आप मिश्रन भी हो जाते समय से अपने आप टूट भी जाते समय पर। विना कोई नियंत्रक का सब चलता है सभाव से सभाववादी लोग। इसा भी नहीं कह सकते हैं। अमुक दारिक अमुक दमय को बच्चा पैदा होगा। अपने तोड़ा 19.20 हो जाता है चार बज़े बोल दिया। साड़े चार को गया पांच को गया तीन को हो गया। इन लगबग सही बोलने लग गए है। विशिट काल में बोल दिया कि नहीं बोल दिया। और जोतिशी विशिट देशे बोल देगा। यह कहां जन मिलेगा बच्चा। यह गर्ब कहां जाएगा, कहां पैदा होएगा। ऐसे एक कर्बणी थी आपके बुलनशार के पास। किसी जोतिशी ने कह दिया। मानते नहीं रहे लोग। बच्चा यहां पैदा नहीं हो सकता। सुस्रावलों को बार-बार बोल रहे हैं। इसको माय के भेज दो। वो नहीं मानते थे। नहीं, नहीं करेंगे। अहोता नहीं गमन पती का। माना नहीं। हुआ गया। पैदा होना था कल और आज का दिन ही वो दूसरे लड़के से भग गई साथ। गरवणी और दूसरे आदमी के साथ भग गई। और ट्रक में आ रही थे ट्रक में पैदा हो गया। कि रवड़ा आश्यरी है। नहीं है। ट्रक में बच्चा पहला हो गया। रास्ते में। और रिष्केश आई यहां पर हो। इसी शिशेम जाड़ी में अभी रह थे हो। भगार भागा के जो लाया था उसके साथ अभी रह रह रही। अब जो तिश्य से ही वाकी नहीं। विशिट देश उसमें बता दिया तो यहां नहीं होगा अन्यत रही होगा अन्यत रही हुआ ट्रक में हो गया। तो विशिट काल बताने वाले हैं विशिट देश बताने वाले हैं पर यह कैसा सित हो इसे सभाव से होता तो। इसे विशेट देश, विशेट काल, विशेट निमित्तों को लेकर के जगत के उस्तों के उत्पति के बार विजार होता है, यह उपादानात नस्वभावद, इसो स्वभाववाद में समापत हो गया। एन हमें वो अनमानिष नहीं है। एतदेव अनमानम संसार वित्रित इश्वर अस्तित्व वादि साधनम मन्यंदे। इसी अनमान को संसार से वित्रित इश्वर के अस्तित्व का वादि लोग, इसी अनमान को इश्वर अस्तित्व में साधन मानते हैं। कौन इश्वर कारणी ना इश्वर जगत कारणी जो ऐसा मानने वाले नईयाई कादिलों का कहना है तो इसे प्रदान के प्रदान इसले खंडरन होता है वो काते पुरुष से कोई लें देन ने श्वतंतर प्रकृति अपने आपधा करती है उसको इश्वर की जुरुति नहीं उनके प्रदान को इश्वर की जुरुति नहीं जगत पादा करने पिर आप कैसे उस गरवे कर रहे हो यहां इस प्रहों प्रधान चाहिए। उनके मत की अनुसार जो प्रदानय। उसे खंड़ान करये हैं। उने का स्वरुफ नहीं करने। वो अपने मर्जी से हो जाती है, और पुरुषा भोग देना चालू कर देती है, ऐसे कोई मर्जी से अपने लड़की पैदा हो गया पती बना लिया, आज भी नहीं हुआ, तो कहां से अनाधी काल में से प्रकृति जाओ, मोल प्रकृति प्रदान जाओ, सोतही सब कुछ बना प्रदान जाओ, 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 प्रदान जा लोग मान रहे हैं। उसे माझें इश्वर अधिन है, जो नामपरिवर्टन नहीं किया है, शुरूप ही कारण का पजिन है, वो इश्वर अधिन है, स्विच्छा पूरक कोई के ऊक्तबअ कोई लाना है, बाल बांका हुआ कहते, इсти दर सोह इसकोई रुद दर लोग हो कहते, इश्वर की उच्छा इस गातला माया उसकी आधीन है, माया स्वतंत्र नहीं है, स्वधा प्रणाम को प्राप्त नहीं हो रही है, इश्वर जो है, विशिष्ट देश का लिमित अभी को अपेक्शा करता हुआ, जगत पेट जगवे तो जगवे तो जिस पेदा करता है, वहां के जीवों को देखा, इन्होंने बहुत बड़ा पाप कर रहे हैं सब, सब धोंग जाज़ा चल रहा है, पाणी पासाना बंद करते हैं, सुखा पड़े होगा, और कहीं देखते हैं, यह बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो यह खुब पर इस गर्द सब भाजाए, सतनास तब भी करना है उसने तो, किसी न किसी रूप से, जिसको जितना मिलना उतना ही मिलेगा, जाज़ा मिलना ही सबता है, कारण क्या है, एक दूसरा नियंता है, इश्वर है, उसके अधीन माया कारी कर रही है, इसलिए कहते हैं, जो लोग यह अनमान को रुप में स्विकार करन वो अनमान बीष्ट नहीं है उनका, अनेक गर्दरे भोक्तर संयुकते जो जगत है, प्रदाज अचेतरों से पाइदा नहीं हो सकता, इसलिए प्रमान के ना सतो विद्यते बावो, ना भाव विद्यते सता, गीता जी में कहा है, सदेवसो में दमगरास, इस छांदोगी में कहा है, इसलिए प्रमान प्रदान निसे नहीं हो सकता, ना सतो विद्यते जड़े जो असत है, उसे असत के उद्पति नहीं हो सकते, ना सतो विद्यते भाव, अभाव से उद्पन नहीं हो सकता, अनुवन से कहते हैं नहीं, सदेवसो में अगरासित कहा दिया, अनवा ये व इसके लाने भी नहीं था, संसारी भी नहीं था, सब खंड़न अपने आप हो जाता है, इनी दो मंत्रों से, कदम सता सज्जायत भी बोला है, इनी शुर्तियों सिद्ध हो गया, कि इश्वर जरूरे थोकत लक्षनवाला, सर्वग्यत सर्वशक्त मत विशिष्ट जो, इश्व इसनों आधिका कर छोड़ दियत, उभी लेना पड़ोगा, तो येत देव अनुमानम संसारी वेतिरिक्त इश्वर आस्तिवादी साधनम, इदे मन्यन देखे इश्वर कारणी नहा, वगले जगत जन्नमादी, सर्वग्यीश्वर करद्रगम, कार्यत प्लात विए उनका अन जगत चेतन करद्रगम, कार्यत प्लात घटवत, कैसा चेतन है वो, सर्वग्यीश्वर करद्रगम, क्यों चेतन तो जिवाद पाभी है, पहले तो आप सामानी सिद करदो, चेत्यंक करद्रगम, सकर्द्रिकम, कार्यत प्लात घटवत, कस्च सकर्द्रिकम, जड़ोवा चेतन गडिघम ना तो प्रदानाधी करदड़िगम कार यत्वात परिच्च नतवात डिरश्यतवात सभेतूतु gjortुल थी को primy विच्चितन कोण जीन नहीं जकात्य匪 जन्मादी सर्वग ईश्वर करदड़िगम कार यत्वात यथा अनमान को ले करके लगता तो है हमारे अनमान उनकी अनमान बिलकुल समान लग रहा है कारेतात, परिचनतात, द्रिशतात, आये नहीं मानेगा, द्रिशतात नहीं पारेगा, परिचनतात नहीं मान लेगा, कारेतात नहीं मान लेगा, सगल जगत को द्रिश नहीं मानते हैं, सत्य मानते हैं, यह द्रिश हो गया, मित्या हो जाएगा, द्रिश्टा से भिन हो जाएग कि हैं लेकिन भास्चे अपना व्याज जी भाशचार इसका पसंदी करते हैं कि इश्वरम वादिओं दोर्कृत अनमान की सदृश्य हमारी अनमान लगता है लेकिन ए आनमान बहुत नही है उनकी ओफ अनमान में ए इश्वर से भिन उपाधन कारण है इश्वर को वो निमित कारण मांते हैं और हम दो निमित कारण उसके अनमान से सिद्ध होता है और हमारे अनमान से जगत का अभी निमित कारण कारण की सिद्ध होती है तो भिनकारणा भावात। कि सत एव इदम अग्रासेत, न तो किंचित-भिन्नम। अधिव सत ही था और सत से तूसर था ही नहीं। अधिगे इश्वर से भिन्न पर्मानू के कहां से बिलेगा। इश्वर भी परमानों को लेकर काम करेगा अब निमत्य अन्गान करना हो तो यह अनमान हम नहीं माम पाएंगे इसले काते हैं हमें यह अनमान इश्ट नहीं है यह पिस्त देव उपन्यस्तम जगत जन्मादी सुत्रे और पक्षी ने कहा जो इश्वर कानवादियों ने अनमान प्रस्तत किया है वही अनमान तो यहाँ पर भी है आपके इस जन्मादी सुत्र में जगत जन्मादी सर्वग इश्वर गर्द्रगम कार्यत्वात घटवत इस अनमान को बताने जगट जन्मादी अस्यतहा ये सुत्र नहीं बना दिया है जन्माद ते अस्यतहा सुत्र जो हैं अनमान को प्रुस्टत करने क Yay, नहीं है पर किसलिए लाया है सुत्र? देकने में तुर जबता हैं Anumान के लिए है अस्यजगत हग जन्मादी सर्वग ईशोर करद रिगं कारेताद घटवत ये अनमान बन राएथाए सुत्र से तो कर जटेन नहीं नहीं वेदानति वाके कुश्म गरभानारत तत सुत्राण कोई वे सुत्री अनमान बनाने दिले नहीं इस सुत्र किसली बने हुएं? वेदांत वाक्यरूपी कुस्मों को परसपर में समनवे करता हुआ संग जोडने के लिए जैसे अरुदरागचा लिमनीकां को जोडते हैं भागों से वैसे वेदांत वाक्यरूपा कुस्मया पुष्प हैं इन पुष्पंगों गुंत करके हमें माला जैसे बना करके परिपुरणता को दिखाना है, जीव प्रम वैक्यत्ताव गती करानी, अनुबूती तक ले जाना है, समझाते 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 आपको अनुबूती तक पहुंचाना है, उसके लिए प्रम सुत्र बना है, न कि कोई अनुमाना ऐसे किसी तत्र को सित्तर नहीं है, इसरे काते हैं, वेदान्तवा के कुसम ग्रथनार ठत्रात सुत्राणा, जितनी भी सुत्रें 555 सुत्रा पढ़ने जा रहे हैं, चार अध्याय सुलह पादों में, तो ये 555 सुत्रा एक तरसे 556 फुलों को जोड़ने के लिए, गांट लगेंगे न, पांसो चपन के जब 555 गांट लगेगा, ऐसा ये विलक्षन सुत्र है, तो वेदान्त वाक्र पे कुसमों को पर समनवे करके, ब्रह्मा उगती कराना हमारा लक्ष है, अनमान के लिए, वेदान्त वाक्या नहीं सुत्रे रुदाहृत्य नहीं विचार यहיים थी, क्योंकि हम यहां पर सुत्रों के द्वारक्या करने जा रहे हैं, वेदान्त वाक्यां को उदाहृत्त करके उस पर विचार करने जा रहे। इसे ने पहले भी इतना उसे ब्रमो जिग्यां था न वर्फर सन Wojah उसी प्रकार यहां पर भी कहुं आ था जनमा सर्व है नैतह हो बाह्य मानि भूतानी पर सनव lux ही हो जाता हे इस प्रकार से सूत्रों को व्यांत वाक्क्यों का गर्थन करने के लिए प्रयोग करना है और गरथन केवल यह जाए किसी अन्य पक्षादियों का अनुमान अधी का समर्थन में हमारे सुट्र केवल वेदान्त वाक्त्यों को उधारत करता हुआ उन पर विचार करने के लिए क्यों विचार करना चाहते हो वाक्यार्थ विचारना अध्यवसान निर्था ही ब्रह्मा अवगती ही क्यों वाक्यार्थ के विचारों के द्वारा जो वाक्यार्थ के विचार है वाक्यार्थ विचारत द्वारा निश्चित अध्यवसान निर्था निश्चित अध्यवसान निर्था निश्चित अध्यवसान निर्था निश्चित अध्यवसान निर्था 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 अन्य अनुमानादियों के द्वरा ब्रह्मावगाती असंभवे ना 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 अनुमानादियो होगे बेर सब्सुतु वेधांत वाकेशो जगतो जनमाली कारण वाईशो तधरत ग्रहन दाड या या अनमानम पे वेधांत वाके आविरोधी प्रमान भवन ननिवार ये थे कि शांका होता है। इस खतल अपके वेधांत दर्शन वे अनमान का कोंए स्थानी नहीं। अद फ्रतेश कोंए स्थानी नहीं। उप्मान सब्सक्राण संगाविय। ये किसी प्रमान कोंग공्जाई सीन हिर। काते नहीं, इनका भी हम आदर करते हैं, हम इनका आदर नहीं कर रहे हैं, लेकिन इनको प्रधानता हम नहीं दोते हैं, कि जिस चीज को हम ग्राण करने जा रहे हैं, वो चीज तो इनसे मिलने वाला है नहीं, तुनको प्रधान क्यों ग्राण करूँ, जिस प्रमान से हमें वह जिसकी प्राक्ति हो सकती है, उसी प्रमाण को प्रधानता देंगे, बाग के सगल प्रमाण उस प्रमाण के उतपोतबलक सहयोगी मानेगे, उसकी दृड़ता के लिए ले जाये, जिसे पत्थर आप डालजयो गडिम क्यों डाल ज meisten पत्थर की महिमा गाने के लिए, नहीं, वो खूटी को ठोस करने के लिए, जिस खूटी को गाड़े हो, उस खूटी को ठोस करने के लिए पत्थर डालते हैं, यह निकि पत्थरों से कोई कारिसीद करने जा रहे हैं, ठूंट से हमें कारिसीद करना है, लें ठूंट से हमर लक्षी पुरा होने वाला ह उन पत्रों से होने वाला नहीं, गाय कहा बंदेगी, पत्रों में बंदेगी, जग अड़ा हुआ अंदर, गाय तो बंदेगी खोटी से, एमिना पत्रों का खोटी भी मजबूत नहीं वा सकता, बस उतने मात्रे ले पत्रों की महिमा हम लेते हैं, उसी प्रकार से प्रत्यक्ष वेदांत वाक्यों के यथार्त ता सिद्ध होने के बाद ता दर्त गृण दार्धिया आया। वेदांत वाक्यों से ग्रीत जो अर्थ पदार्त है उन्हे को दृड करने के लिए अनुमान मपी अपि मन जा अन्नी भी प्रमान ले ले लेना। प्रत न न निवार्यदें। वेदांत वाक्यों के आवि रोद्य प्रमान ले ले लुग। आज़े को जम कभी निवारन नहीं करते हैं, वो हमारे लिए स्विकार है, शुरुती खुदी करती है, भया अनुमान की साहता ले लो, तर्क की साहता ले लो, ने तो मन तब बोलने की जुरुत क्या है, शुरुत अभियो, ने ध्यासी तब या, स्रावन करके वाक्यारत रिशे कर ले फिर जिद्धा ध्यान में कुद जाओ क्यों कि विप्रति पत्यों को कौन दूर करेगा आपके अंदर जो वासनाएं हैं उन वासनाओं के दर शुर्त्यर्त दुड़ नहीं हो सकता विप्रति पत्या तंग करेगी इसे खुटी को गाड़ो जिस मिट्टी निकाले तो मिट्टी डाल दो तो क्या होगा उनी मिट्टी से भर दो गड्डे को तो खुटी टिकेगा गाए एक बार हिलेगी नहीं तो सब गया पूड़ जाएगा नहीं उसको टिकाने के लिए मिट्टी के साथ पत्थर डालना ज़रू नहीं हो कि असी प्रकर यहां पर शुरुतार्थ ज्ञान जो हमारे पास है उससे जो हमारी वासनाइं कहीं इदर उदर ना कर दे वासना के कानद से आप उसको गौन कर दे आशुरुता करने लग जाए बहुतरे वेदानती है जगतमित्या लेकिन भाई जगत अपरे जेव के इसाब से तो सक्के है नाया से निरे करूर चाहिए अंदर से जगत को सत्थी मांन रहे हैं बार से वेदान पूलड रहे हैं जगतमित्या क्यों? कारण यही है उनकी वासनां को उनोंने इन विप्रति पत्यों को तोड़ने के लिए तर्क को इस्तमाल नहीं किया आप शुरुति कहती है शुरुतिय वच्छा सहायत पे न तर्क से अद्धु पही ज़ा था शुर्ति सुलयम ही जो है ना तर्कों को अप्रे साहय क्रूपेड स्भिकार कर लिया है कहां स्भिकार किया तता है शुरोत अविय बंत भीड़ी सुर्दी पंडितों मेद्वी गंदारान वो उपसंपत्येत इवं मेव आचयरी मन बुर्षों बेदा जो पंडित है, जो तरक कर्म कुशल है, वही वेक्ति सुनावा का अधार पर समय को सोचते में चलेगा, अकता यही था ना, चोरों ने जो आंक बांग कर उठा के ले गई, जंगर में बांग छोड़ दिया, सार चीन चान करके, उसको पता ही नहीं था, सननत धाक्ष था वो, चलाता है, बचाओ, बचाओ करके, तब कोई आया, आंग खोला, पट्टी खोली को सब किया, कहां से होला, गंधार देश, अरित हो तो बहुत दूर है, तो कैसे पहुंचेगा, तुम रास्ता में थोड़ा ही बता दो, हम आग के काम निकाल लेंगे, उसने पता है, पिर यह जाओ, पिर उसने आगे का पता ही कुछ दूर तक ही वह चला गया, ऐसे करते करते करते, अब लक्ष को पहुंच जाता है, लेकिन उसका अपना विवेक्पी तो जरूरी है, तो आज की जमाने में है इधर उधर जाबोल देते हैं, लड़के भी ऐसे कम नहीं है, तो आपना विवेक्पी तो करना पड़ेगा, हम किस दिशा के और जा रहे हैं, पूर दिशाय में रहने वाला जो है, शार को जाना है, अपसिंद दिशाय के और जा रहे हैं, किसकी कहने पे, कुछ तो सूरु तो दी कर, आकल तो लगाओ, वो अकल कौन देगा, पंडितों मेदावी इ पसंप देदाव गंधार देश को यंद में अवश्य प्रात कर लेता है, यह मेवेत मेवय आचारिवान पुरुष हो देगा, इसी प्रकार यहां पर जो आचारिवान पुरुष होता है, वही इस आपनिशन पुरुष को अनुभव कर पाता है, इतिचा शुरुती, इस अपने लिए पुरुष की बुद्धी के सहयता ब्रह्माव में पुरुष कि बुद्धि के ओाता है, यह इस शुरुष उपुरुष का प्रात लिए। जितनी आपके बुद्धे तीक्षिन होगी, उसके बुद्धे तरक शील जरूर होगा, क्यों? बिना सद्धिस्पूर्थी का वेक्ते तरक करी नहीं सकता, तो सोचते रह जाएगा, तरक में आगे बढ़ सकता वही वक्ते हैं, जो सद्धिस्पूर्थी वाला रहते हैं, जो जो तेरे हम किसको बढ़िया पखणे नियाए पढ़ानी के लिए, को धंका लडगा ही नहीं मिल रहा है, वो खोज में गए शिशी का देख लो, शिशी का खोज में जो, ऐसा भी होते हैं, उन्होंने क्या जेक एक बार गर में जैसे विक्षा मांगी, उन्होंने कहा कि भई कि माता बोली आप बैठिये तोड़ विश्राम की जब अभी तैयार कर लेता है, बार खेल रहा तो बच्चे को बला है, रघू, इदर आओ, जाओ आगको लियाओ, पडोसी घर से, हमारे घर कहाँ बजा हुआ है, खेलता हुआ बच्चा सीधे ही चला है, कोई बरतन नहीं ह बच्चा उदर अपना दिमाग खेल में है, वो आग लाकर बोलती है कि ले जाओ, तो दिमाग उसका देखो, रगणा श्रोवनी का, खट से नीचे से मिटी उठाया है, मिटी पर से सेरे ले आया है, तो उसको सीनरी को जो देखा, यह है खोपड़ी वाला, इसको ट्रेंड कर देंगे, निचल से नियाय का धुरंदर रिद्वान हो जाए, वो सदिस्पृति हो निचला, वही नियाय कोड़ सकता है, जना असान है नहीं नियाय, यहां बोलते है कि पंक्ति लंभी होती है, आगे परिच्छन बोलते है, पिछे पर दिवान, चूट गया तो गये, गये पहुंच गये तुम पीछे रह गये, यह तो होता है न, गोपुचन बोलते है, गोपुच पकड़ी तुम पर दिवान हो जाएगा, जोट गये हो जाएगा, गये तो पहुंच जाई, तो रह गये जंग्त, वही आलत वहां पही है, एक यहां तो एक पंगदी किनारे में नहीं एक लाइन में भी नहीं एक पन्ने का उसको समझाने इतना बोलते तब भी उल्टा ही समझते हैं तो कितने तीक्ष्ट बुद्धियाब जी अपने आप सोच लीजी आएसे बुद्धिवालं को शुरुतियर्थ के साहता कितनी मिलेगी शुरुति को और कितने आप्तित्व चिंतन करके तत्व निरने कर पाएंगे यह स्वेम आदे को सोचना पड़े हैं इसलिए शुरुतियर्थ अनमान को पुण्डविन घंडर में यह करती है और पुण्डविन पेन हम लोग उसे प्रधानता भी नहीं दे सकते हैं शुरुतियर्थ का द्रड़ता करने के लिए बुद्धी के पेक्षा है और बुद्धी किस प्रगार की? अग्री बुद्धी के पेक्षा है तर्कशील बुद्धी के पेक्षा है सारी विप्रपितियों को काठने के लिए तर्कशी बुद्धी के पेक्षा है इसरे काते हैं, पुरुषबुद्धि सहायम आत्तन दर्शेती शुर्थी, शुर्थी जो है, स्वयम के कथित वचनों को अनुबहत पहुंचाने के लिए बुद्धि की सहयता मांगती है, मांती है, क्यों? क्या जुरुत्य है? क्योंकि जो है ना, शास्त्र कर नहीं सकता, अनुबहते हैं, और शास्त्र जिसको ग्यापित के उसको अनुबहत करना तो बुद्धि का काम है, अनुबहते हैं, इसलिए शास्त्र पुरुषच की बुद्धि की सहयता अवश्य लेती है, आपको प्रमा अगजी तक पहुंचाने के, इसलिए अन्तर बहुते, दर्म जि भर्मचिज्यास्ण भाद का राख नहीं भर्मचिए सामे जिस प्रकारक्व मेवा प्रमान होत artists, Allah स्रत्राइब, तस्वाचास्राम प्रमान name , और स्कार्याकार्य वस्ति भीशाधिया भगवान सब्सक्रापर और कोई रास्तानि वारे लें प्रामची ग्यासामे ऐसी बात थी है कि आपके सुरूप यह वाकसुरूप का पॉन्फफ कर रहे है उसके लिए शास्तुर क्या जरूथ है आप अपने अनपव कर लिया जो नहीं कर पा रहा है उसके लिए शास्त्र फिलाठी की जरूते साहेक है बैसाकी की जरूते सबको बैसाकी की जरूत ही क्या दुनिया में आप चलते हो क्या हाथ लगा करके चलते हो जिसको एकसिडेंट हो गया पर लंगड़ा गया ठ्रैक्चर हो गया वह नो पैसाकी के लेगी चलेगा सबको जरूत नहीं है इसे सब ही जो सर्व समर्द अंतकरण पर शुद्धिजजगा पर शुद्धियों के अपेक्षाहिनी स्वार्व पानपती सीधी हो जाती है वह थकते हैंक बंता भी है बान पिलिया इतने ही उसका लुद्धियों आवरत चक्चिक दी रहा है लेनिया उल्टा है एकसिडेंट वालों के संग्या कम और दोनों पैर से चलने में संग्या जाता है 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 या ने ले शुरुति मैसानी कस्चिक दी रही होता है स्वत चलने और सब बैसाकी वाले जिनको शुरुति के पैशा होती है स्वत प्रुद्धियों मौती स्वत इस्वान भूति पर चलने वाले केचित केचित हुआ या नभवाद यस्च्य शाथ हितासम या प्रमाणंभवंथिति यहां शुरुतियालिया ही नहीं नहीं अनुपवाद यस यतासम व्या प्रमान बहुंति, यतासम व्या प्रमान होते.